हेलो एस्पिरेंट्स, स्वागत है आप सब लोगों का parcham Classes में। आज की क्लास में हम 22 जनवरी से 29 जनवरी 2024 के फाइनेंस और बैंकिंग के करंट अफेयर्स को डिस्कस कर रहे हैं। आप कहेंगे मैम कि 10 से लेके 22 जनवरी के करंट, तो अभी जो हमारा मंथली सेशन आएगा जिसके अंदर मैं आप लोगों के 1 जनवरी से 30 जनवरी सारे सेशंस कवर कर दूँ, ठीक है। तो किसी कारणवश बीच में थोड़ा सा वीकली के अंदर प्रॉब्लम आ गई, इसके चलते हमको ये 1 से 10 जनवरी मैंने आपको करवा दिया है, ठीक है। 22 से 29 ये है, मैं छोड़ना नहीं चाह रही थी वीकली को, इसलिए मैंने एक बार इस वीक के ले लिए हैं ये, अ, करंट अफेयर, और फिर जो है जो बचा हुआ सेक्शन है वो सब आपका मंथली में कवर में कर दूँ, ठीक है। आगे बढ़े उससे पहले जो है आपको मैं बता दूँ कि हमारे बैच पर, हमारी ऐप पर एसएससी जनरल अवेयरनेस का टारगेट ही 2024 का बैच आ चुका है। आप लोग इनरोल कर सकते हो। पूरा ही बैच रिकॉर्डेड फॉर्मेट में आपको मिलेगा, यानी आप अपनी कन्वीनियंस से कितनी भी बार उसको देख सकते हैं। जो सब्जेक्ट आपको जब देखना है आप देखिए, जब समझना है समझिए, ठीक है। History, geography, polity, economy, static GK सब कुछ आपको इसके अंदर मिलेगा। प्रैक्टिस सेट सेशंस मिलेंगे, previous year mock test papers आपको इसके अंदर मिलेंगे, तो आप लोग इनरोल कर सकते हैं। बाकी के डिटेल डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके आप लोग देख सकते हैं parcham Classes के ऐप को डाउनलोड करके, ठीक है। तो अभी देखते हैं आज की पहली न्यूज क्या है। आज की पहली न्यूज है कैनरा एचएसबीसी लाइफ इंश्योरेंस ने i-Select guarantee future plus जो है ये एक प्लान, इंश्योरेंस प्लान जो है वो लॉन्च कर दिया। इसने कैनरा एचएसबीसी ने i-Select नाम का, i-Select, तो अगर पेपर में सवाल बनता है कि i-Select किसने लॉन्च किया है तो आप बताएँगे किसने किया है, कैनरा बैंक ने किया है। ये क्या है? ये guarantee future plus plan, plan है जो किसी भी म्यूचुअल फंड वगैरह से लिंक्ड नहीं है, ठीक है, और individual saving life insurance plan है। इस प्लान के बारे में, इस प्लान के बारे में ये i-Select नाम है इसका, याद रखेंगे। इस प्लान के बारे में बात करते हैं, इसके अंदर चार अलग-अलग प्लान्स हैं, जैसे एंडाउमेंट का ऑप्शन आपको मिलेगा, रेगुलर इनकम ऑप्शन आपको मिलेगा, अर्ली इनकम ऑप्शन आपको मिलेगा और लॉन्ग टर्म इनकम मिलेगा आपको with return of premium options. देखो क्या होता है, ये क्या होते हैं, आप जैसे प्रीमियम्स देंगे, आप जब प्रीमियम्स देंगे तो बदले में आपको ये लोग पैसा देंगे, ठीक है। अब वो क्या होता है कि आपको जैसे आपकी इनकम बनी रहे इस तरीके से मंथली, मंथली आपको ये जो इनकम के रूप में जो है वो प्रीमियम का पैसा बांट बांट के देते रहते हैं, ठीक है। तो इनको कहते हैं कि इनकम प्लान है, अर्ली इनकम प्लान है, रेगुलर इनकम प्लान है, लॉन्ग टर्म इनकम प्लान है, इस तरीके से ये नाम बांट दिए, ठीक है। एलिजिबिलिटी क्या है, मिनिमम एंट्री एज कुछ नहीं है, किसी भी मिनिमम एंट्री का व्यक्ति जो है, किसी भी मिनिमम, अ, एज का व्यक्ति जो है एंट्री ले सकता है। मैक्सिमम एज 65 ईयर्स है।
मिनिमम मैच्योरिटी एज 18 साल है, मतलब कि कम से कम 18 साल के लिए आपको प्रीमियम्स देने पड़ रहे हैं और मैक्सिमम मैच्योरिटी एज जो है 99 इयर्स है, ठीक है। 99 ये आपकी विश है, आप कम से कम 18 साल वाला प्लान ले सकते हैं, 99 साल वाला प्लान, वो आपकी मर्जी, ठीक है। एंडाउमेंट ऑप्शन के अंदर आपको क्या मिलेगा? चार तरीके के प्लान है, endowment, regular income option, early income option और लॉन्ग टर्म इनकम ऑप्शन। तो इसमें सबसे पहला है एंडाउमेंट ऑप्शन। एंडाउमेंट ऑप्शन में आपको क्या मिलेगा? The plan offers life insurance to policy holder along with the guarantee maturity benefit. मतलब इसके अंदर क्या होगा, जब आपकी स्कीम मैच्योर होगी तो आपको गारंटीड बेनिफिट्स मिलेंगे, ठीक है। लास्ट फाइव ईयर जब पॉलिसी खत्म होने वाली है उसके लास्ट फाइव ईयर्स के अंदर आपको कुछ एडिशनल गारंटीज मिलेंगी। Plan also offers flexible premium payment term and policy term. मतलब इसके अंदर क्या होगा, प्रीमियम्स टर्म आपको मिलेंगे, फ्लेक्सिबल प्रीमियम टर्म, मतलब कि जितना प्रीमियम्स दे रहे हैं उसके हिसाब से आपको रिटर्न मिलेगा। Policy holder can choose one of the optional benefits, जैसे pure premium protection, accidental death benefit. आप आपकी मर्जी है, आप इसके अंदर और क्या एडिशनल चीज जुड़वाना चाहते हो। ये तो था एंडाउमेंट का ऑप्शन। इसके बाद बात करते हैं रेगुलर इनकम ऑप्शन में क्या मिलेगा। The plan offers life insurance service along with guaranteed income and maturity benefit. Maturity benefit तो मिलेगा ही, गारंटेड इनकम का ऑप्शन भी आपको मिलेगा। The plan offers guaranteed income pay out after PPT, मतलब कि जब आप प्रीमियम्स दे चुके होंगे उसके बाद वही प्रीमियम आपको इनकम के रूप में मिलता रहेगा। The policy holder can choose either pay और प्रीमियम प्रोटेक्शन। इसमें भी वही है, आप चूज कर सकते हो एक्सीडेंटल डेथ कवर वगैरह, ठीक है। अर्ली इनकम ऑप्शन में क्या होगा, इसमें क्या होगा, सेकंड पॉलिसी ईयर से, मतलब पॉलिसी के सेकंड ईयर से आपको कुछ बेनिफिट्स मिलने लग जाएंगे, मतलब अर्ली इनकम ऑप्शन पहले ही आपको इनकम होने लग जाएगी। ADB comes with the plan by default, मतलब कि इसके अंदर आपको चूज नहीं करना, बाय डिफॉल्ट ऑप्शन है एक्सीडेंटल डेथ बेनिफिट का अर्ली इनकम ऑप्शन में, ठीक है। अपना इनकम पीरियड आप चूज कर सकते हो कि कितने टाइम बाद हमको, कितने टाइम टाइम में हमको अपनी इनकम चाहिए, दो महीने में प्रीमियम्स का पैसा वापस, दो तीन महीने में, तो आप चूज कर सकते हो। लॉन्ग टर्म के अंदर क्या होगा, इसके अंदर भी इनबिल्ड है accidental death benefit facility, hundred percent total premiums आपको वापस मिल जाएंगे, ठीक है, पॉलिसी मेच्योर होने पे। तो ये चार तरीके के प्लान इसके अंदर है। और केनरा एचएसबीसी लाइफ इंश्योरेंस की अगर हम बात करते हैं तो अच्छा टैक्स बेनिफिट्स भी आपको इसमें मिलेंगे, ठीक है, टैक्स बेनिफिट्स भी आपको इसमें मिलेंगे। अगर हम इस कंपनी केनरा एचएसबीसी की बात करते हैं तो इसमें क्या है, this is a joint venture, एक जॉइंट वेंचर फंड फर्म है केनरा बैंक की और एचएसबीसी इंश्योरेंस होल्डिंग लिमिटेड की, ठीक है। केनरा बैंक के 51% स्टेक है और 26% स्टेक्स जो है वो एचएसबीसी इंश्योरेंस होल्डिंग लिमिटेड के हैं। इसके एमडी सीईओ है अनुज माथुर और हेडक्वार्टर है इसका गुड़गांव हरियाणा के अंदर, और ये 2008 में इस्टेब्लिश हुआ है। तो ये थी पहली न्यूज केनरा के लिए।
सेकेंड न्यूज क्या है? SEBI extends deadline for listed entities to verified market rumours. देखो मार्केट के अंदर र्यूमर्स चलते रहते हैं कि ये शेयर अब ऊपर उठेंगे, ये शेयर अब नीचे जाएंगे, अब इतना लॉस लगेगा, अब इतना प्रॉफिट होगा, अब तो शेयर में पैसा लगाना चाहिए, अब तो ये चल रहा है, अब तो वो, तो मार्केट के अंदर ना र्यूमर्स फैलते रहते हैं। तो सेबी की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है वो र्यूमर्स कितने सच हैं कितने झूठ हैं, क्योंकि उससे इंपैक्ट पड़ता है इन्वेस्टर्स की लाइफ पे। इन्वेस्टर्स र्यूमर्स को सुन के ही, बातों को सुन के ही भविष्य की पेमेंट्स के अंदर पैसा लगा रहे हैं, भविष्य के स्टॉक्स के अंदर पैसा लगा रहे हैं। तो सेबी का फर्ज क्या बनता है कि सेबी क्या करेगा, सेबी जो है वो इन र्यूमर्स को चेक करता है। तो बहुत सारी चीजें मंगवाता है सेबी अपने पास कि हमें ये फाइल प्रोवाइड कराइए, ये जानकारी हमें प्रोवाइड कराइए कंपनी से, लिस्टेड कंपनी से कह के। तो पहले क्या था, जो ये है ये 1 फरवरी 2024 तक आपको ये सारी लिस्टिंग कर देनी थी। लिस्टेड एंटिटीज को कहा था कि आपके र्यूमर का वेरिफिकेशन होएगा। लेकिन अब 1 फरवरी 2024 से बढ़ा के टॉप 100 कंपनीज जो है, टॉप 250 कंपनी में से जो टॉप 100 कंपनीज हैं उनको कह दिया कि आप जो है 1 फरवरी ना करके आप आगे जून तक, यानी कि जून 1 2024 तक अपनी जानकारी, अपनी सारी डिटेल्स हमको दे दें, हम र्यूमर्स को चेक करेंगे, ठीक है। और जो बची हुई कंपनी है उनको कह दिया 1 अगस्त 2024 तक आप अपनी र्यूमर्स का वेरिफिकेशन करा सकते हैं। तो ये एक्सटेंड कर दिया है, ठीक है। ये जो सर्कुलर है ये सेबी ने जारी किया है, ठीक, सेबी ने जारी किया है। इनिशियली it was supposed, पहले ये कहा था कि 1 अक्टूबर 2023 से टॉप 100 फर्म्स की जानकारियां हम लेनी शुरू कर देंगे, लेकिन फिर उसको एक्सटेंड कर दिया क्योंकि बहुत सारे चेंजेस, बहुत सारे स्मूदर ट्रांजैक्शंस जो है वो दिखानी पड़ती है और इंक्लूड करनी पड़ती है इसके अंदर। As per SEBI, top 100 and top 250 listed entities by market capitalization must promptly confirm, deny और clarify. क्या कह रहा है ये? टॉप 250 लिस्टेड कंपनी में से जो टॉप की 100 कंपनीज हैं, उन कंपनीज के लिए तो बहुत ज्यादा जरूरी है हर चीज को कंफर्म करे या फिर डिनाई करे या फिर क्लैरिफाई करे, जस्टिफाई करे कि क्या चीज सच है क्या चीज नहीं है, ताकि जो मार्केट के अंदर फॉल्स सेंटिमेंट्स बनते हैं किसी भी कंपनी को लेके उससे बचा जा सके, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं और क्या इसमें दिया हुआ है। नेक्स्ट न्यूज दी हुई है, Zomato payment gets nod from RBI to operate as online payment aggregator. जो Zomato Payment private limited है, J P P, Z P P L, यानी कि Zomato Payment private limited, इसको पेमेंट एग्रीगेटर का लाइसेंस आरबीआई की तरफ से मिल गया है। अब ये भी बाकी पेमेंट एग्रीगेटर की तरह तरीके से पेमेंट ले सकेगा Zomato Payment private limited, ठीक है। 24 जनवरी 2024 से ये इफेक्टिव हो चुका है। इसका ऑथराइजेशन जो है ई कॉमर्स ट्रांजैक्शंस अभी आप लोगों को फैसिलिटेट कर देगा। इसने 2021 में भी कोशिश की थी लेकिन सफल नहीं हो सका था, अब आरबीआई ने इसको लाइसेंस दे दिया है, ठीक है। California US based international financial infrastructure provider Stripe, इसको भी अप्रूवल दिया है आरबीआई ने कि आप भी भारत में पेमेंट एग्रीगेटर का काम कर सकते हैं। अमेरिका बेस्ड कंपनी है, इसको भी पेमेंट एग्रीगेटर का काम मिला है।
अगली न्यूज है Max Life Insurance launches SWAG pension plan with customizable annuity options. देखो SWAG Pension Plan कौन लेके आया है, मैक्स लाइफ इंश्योरेंस वाले लाए हैं, ठीक है। और इसके अंदर आप अपने एनुइटी ऑप्शंस को कस्टमाइज कर सकते हो। कस्टमाइज मतलब अपनी मर्जी से कम ज्यादा, समय कम ज्यादा, रेट कम ज्यादा, ये कर सकते हो। एनुइटी का मतलब क्या होता है, जिन स्टूडेंट्स को जो बिल्कुल ही आ, बहुत बेसिक में अभी तैयारी में चल रहे हैं उनको मैं बता दूं, एनुइटी इंश्योरेंस प्लान का मतलब क्या होता है, जिसमें आप प्रीमियम्स पे कर देते हो, फिर आपको उन्हीं प्रीमियम्स का कुछ मंथली सेक्शन जो है वापस मिलता है, या फिर लमसम में कुछ एडिशनल। भाई मान लीजिए आपने हंड्रेड रुपीज जो है प्रीमियम के दिए हैं, तो ये हंड्रेड ट्वेंटी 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 करके आपको वापस मिल रहा है, या फिर एक एडिशनल लमसम वन टेन अमाउंट आपको वापस मिल गया, मतलब कि कुछ एडिशनल प्रीमियम का कुछ एडिशनल आपको वापस मिल जाता है, ठीक है, उसको हम एनुइटी प्लान कहते हैं। तो मैक्स लाइफ इंश्योरेंस कंपनी ने SWAG Pension Plan जो है वो जारी किया है। इन्होंने लॉन्च किया है Max Life smart wealth advantage guarantee plan, जिसको SWAG Pension Plan के नाम से जाना जा रहा है, ठीक है। इसके अंदर क्या होगा, ये जो रिटायरमेंट प्लानिंग है उसको रिवोल्यूशनाइज करने, पर्सनलाइजेशन के लिए और सिक्योरिटी बढ़ाने के लिए, फ्यूचर में सिक्योरिटी बढ़ाने के लिए बहुत अच्छा है, ठीक है। कस्टमर को फ्रीडम है अपनी रेंज कि मुझे कितना प्रीमियम का रिटर्न मिले। मैंने हंड्रेड रुपीज दिए हैं तो ये हंड्रेड में मुझे फिफ्टी फिफ्टी के दो बैग चाहिए या ट्वेंटी ट्वेंटी के फाइव बैग्स चाहिए। तो इस तरीके से कस्टमर जो है वो अपने प्रीमियम्स के रिटर्न को चूज कर सकता है। इसके फीचर क्या है, इसमें वाइड रेंज है एनुइटी ऑप्शंस की, कस्टमर अपने हिसाब से एनुइटी ऑप्शन को चूज कर सकता है, ठीक है। इमीडिएट एनुइटी अगर आपको चाहिए तो मिल सकती है। सिक्स परसेंट पर एनम के हिसाब से इन्फ्लेशन जैसे जैसे बढ़ रहा है, इन्फ्लेशन एडजस्टेड आपको रिटर्न्स मिलेंगे इसके अंदर, ठीक है। इसके अंदर और क्या होगा, customer can plan early and get higher annuity और retirement by deferring the first annuity payment for up to twelve years from the first month. क्या कह रहा है, अगर आप शुरू में अपना पैसा वापस नहीं ले रहे हो लगभग दस बारह महीने तक, अगर आप शुरू में अपना पैसा वापस नहीं ले रहे हो तो लमसम में आपको बाद में बहुत अच्छा रिटर्न जो है वो वापस में मिलेगा। तो ये वाले ऑप्शन भी इसके अंदर है। मैक्स लाइफ इंश्योरेंस कंपनी की अगर बात करें, ये भी जॉइंट वेंचर है, ठीक है, एक्सिस बैंक के बीच में और मैक्स फाइनेंशियल सर्विस लिमिटेड के बीच में। मैनेजिंग डायरेक्टर और सीईओ कौन है, प्रशांत त्रिपाठी है। हेडक्वार्टर इसका कौन सा है, गुड़गांव हरियाणा इसका हेडक्वार्टर है। अब आगे चलते हैं अगली न्यूज पे। अगली न्यूज क्या कहता है, आरबीआई की रिपोर्ट आई है कि panchayat need to intensify their efforts to increase own revenue. इसके अंदर क्या होगा, देखो क्या कहा जा रहा है कि पंचायतों को आरबीआई की एक रिपोर्ट आई है रूरल एरिया के लिए, यानी पंचायती राज के लिए, और आरबीआई ने उस रिपोर्ट में पंचायतों की फाइनेंशियल हेल्थ के बारे में जिक्र किया है और ये कहा है कि भाई इनको अपना टैक्स वगैरह या नॉन टैक्स रेवेन्यू जो है वो इंक्रीज करने की जरूरत है। पंचायत को कुछ करना चाहिए जिनसे उनका टैक्स और नॉन टैक्स रेवेन्यू इंक्रीज हो। तो आरबीआई की रिपोर्ट कौन सी है? Finances of Panchayati Raj institution, ये आरबीआई की रिपोर्ट है। ये कहता है कि पंचायत को अपने एफर्ट्स जो हैं वो इंक्रीज करने चाहिए अपने रेवेन्यूज को बूस्ट करने के लिए, ठीक है, अपने रेवेन्यूज को बूस्ट करने के लिए। कुछ पैसा तो पंचायतों को गवर्नमेंट से मिलता है, सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट से, कुछ पैसा पंचायतों को नहीं मिलता, वो टैक्स से कलेक्ट करते हैं। ऐसा आर्टिकल 243 एच में लिखा हुआ है कि पंचायत जो है वो टैक्स को कलेक्ट कर सकती है। कौन कौन सा टैक्स? वो स्टेट गवर्नमेंट पंचायत को अलाउ करती है कि आप ये ये पैसा जो है टैक्स में ले सकते हो, ठीक है। रिपोर्ट के बारे में बात करते हैं। जो एनालिसिस हुआ उसमें यह बताया कि इंडिया के सोशल इकोनॉमिक डेवलपमेंट में पंचायतों का क्या रोल है। The report has been prepared in the division of local finances of the Department of Economic and Policy Report, Policy Research. इसको इस डिपार्टमेंट के द्वारा इस रिपोर्ट को तैयार किया गया है। असेसमेंट में यह कहा है 75% रूरल लोकल बॉडीज को कवर किया, मतलब सारे भारत की पंचायतों को नहीं, 75% रूरल लोकल बॉडीज को कवर किया है, ठीक है। इसकी हाइलाइट्स की बात करें तो अगर panchayat generates their own revenues by imposing local tax, fees and charges on various activities. क्या कहता है ये? पंचायत जो है अपने पैसा जो है, अपना रेवेन्यू जो है लोकल टैक्सेस को कलेक्ट करके, फीस को लगा के, चार्जेस लगा के अलग अलग एक्टिविटीज में, जैसे गांव में कोई मेला हुआ तो उसके ऊपर फीस लगा सकता है, उसके ऊपर चार्ज लगा सकता है। गांव के अंदर कोई प्रदर्शनी लग रही है, कोई आ, ऐसा मान के चलो कोई एग्जीबिशन है, वहां पे चार्जेस लिए जा सकते हैं। तो इस तरीके से जो पंचायतें हैं वो अपने रेवेन्यू को इकट्ठा कर सकती है। नॉन टैक्स रेवेन्यू को भी इंक्रीज करने की जरूरत है, ठीक है। 95% of their revenue come from grants limiting their spending. क्या कह रहा है ये? पिचानवे प्रतिशत पैसा ग्रांट से मिल रहा है। ग्रांट क्या होता है? जो सेंट्रल गवर्नमेंट या स्टेट गवर्नमेंट एक दान के तौर पे पंचायतों को दे रही है, 95% पैसा पंचायतों को वहां से मिल रहा है, सेंट्रल गवर्नमेंट से भी और स्टेट गवर्नमेंट से भी, ठीक है। Delays in the constitution of the state finance commission further hinder their financial capabilities. अब स्टेट फाइनेंस कमीशन क्या बताता है कि कौन सा स्टेट जो है पंचायतों को कितना पैसा दे रहा है। जैसे मान लीजिए राजस्थान का फाइनेंस कमीशन जो है वो बताएगा कि राजस्थान की पंचायतें जितनी भी है, राजस्थान के अंदर जितने गांव हैं और वहां की जो पंचायतें हैं उनको राजस्थान गवर्नमेंट कितना पैसा देगी। अब कभी-कभी क्या होता है, स्टेट फाइनेंस कमीशन की रिपोर्ट डिले हो जाती है, जिससे इनका पैसा रुक जाता है, फाइनेंशियल कैपेबिलिटीज रुक जाती है। तो कहा है कि आपको अपना पैसा खुद इकट्ठा करना चाहिए। अच्छा, रिसिप्ट सबसे ज्यादा किसको मिलती है?
तमिलनाडु की पंचायत, हिमाचल प्रदेश, महाराष्ट्र, तेलंगाना, इनको हायर नॉन टैक्स रेवेन्यू ज्यादा आता है, मतलब टैक्स से नहीं बाकी चीजों से ज्यादा पैसा ये कलेक्ट करते हैं, फीस से, चार्जेस से, ग्रांट से, ठीक है। और जो उसके बाद ये तो थी रिसिप्ट की बात कि कौन सी पंचायत ज्यादा पैसा ले रही है। एक्सपेंडिचर की अगर बात करें, एक्सपेंडिचर जो है वो कम हुआ है। बीस इक्कीस में 17.3 लाख रुपीस जो है वो पंचायतें एक्सपेंड करती थी और साढ़े बारह लाख, यानी खर्चा कम हो रहा है, यानी गांव का डेवलपमेंट कम हो रहा है, ठीक है। गोवा, कर्नाटका, ओडिशा, सिक्किम, केरला, तमिलनाडु, इनका हाईएस्ट एवरेज एक्सपेंडिचर देखा गया है, इनका हाईएस्ट एवरेज एक्सपेंडिचर देखा गया है, इस बात को याद रखना। तो रिसिप्ट ज्यादा आए अच्छी बात है, एक्सपेंडिचर भी ज्यादा होना चाहिए वो भी अच्छी बात है। किस किस तरीके के ग्रांट्स पंचायती राज इंस्टीट्यूशंस को मिलते हैं? सबसे पहले अनटाइड ग्रांट्स। अनटाइड मतलब जो किसी से बंधे हुए नहीं है। अनटाइड ग्रांट्स के अंदर क्या होता है, कोई स्पेसिफिक पर्पस नहीं होता, पैसा दे दिया, अब वो पैसा कहीं पे भी यूज हो सकता है, पानी में, सड़कों में, बिजली में, शिक्षा में, वो मर्जी है उनकी। फिर टाइड ग्रांट्स क्या होता है, स्पेसिफिक सेक्टर के लिए एलोकेशन होती है, जैसे इतना पैसा सैनिटेशन के लिए, इतना एजुकेशन के लिए, इतना पैसा किसी और स्कीम में, तो इस तरीके से प्रायोरिटीज पहले ही डिसाइड होती है। परफॉर्मेंस बेस्ड ग्रांट्स क्या होता है, इसमें परफॉर्मेंस देखते हुए ग्रांट्स मिलते हैं कि आपने ऐसा परफॉर्म किया तो इतने ग्रांट्स मिलेंगे, ऐसा किया तो इतने, इस तरीके से। स्पेसिफ स्पेशल कैटेगरी ग्रांट्स, इसके अंदर क्या होता है, कुछ यूनिक चैलेंजेस दिए जाते हैं कि जैसे आपने यहाँ पे सेक्स रेशो अच्छा कर दिया तो आपको इतना फंड मिलेगा, तो कुछ चैलेंजेस को बीट करने के लिए ये काम किया जाता है। तो चार तरीके के ग्रांट्स जो है पंचायती राज इंस्टीट्यूशंस को मिलते हैं। पंचायत की बात करें तो पंचायतें seventy third constitutional amendment act 1992 से भारत के अंदर बननी शुरू हुई है। पहले बनती थी, कहीं कहीं बनती थी, पर ये कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस इनको कब मिला है? Seventy third constitutional amendment act 1992 से। तीन लेवल पे पंचायतें काम करती है, ग्राम लेवल, विलेज लेवल, मंडल लेवल और जिला परिषद के लेवल पे। 2.62 लाख पंचायती राज इंस्टीट्यूशन इंडिया के अंदर है, ठीक है। 2.55 लाख ग्राम पंचायत है, कितने मंडल पंचायत है, इतने जिला परिषद है। और आर्टिकल 243 H of the constitution of India ये कहता है कि पंचायतें अपना टोल, अपना रेवेन्यू, अपना टैक्स जो है वो कलेक्ट कर सकती है। अगली न्यूज क्या है, सेबी ने एक फ्रेमवर्क जारी किया है for offer for sale to employees through stock exchange. सबसे पहले समझो ये ऑफर फॉर सेल है क्या। ऑफर फॉर सेल क्या होता है, जितनी भी लिस्टेड कंपनी है वो ब्रोकर्स के माध्यम से नहीं या प्राइमरी डीलर के माध्यम से नहीं, डायरेक्टली कस्टमर्स को जो है वो अपने स्टॉक्स बेच सकती है, इसको ऑफर फॉर सेल कहते हैं।
पहले क्या होता था, जितनी भी लिस्टेड कंपनी है इस तरीके के ऑफर फॉर सेल के लिए ये जो कंपनीज हैं ये स्टॉक एक्सचेंज का यूज नहीं करती थी। अलग-अलग प्लेटफॉर्म के तरीके से कोई वेबसाइट बना दी, ठीक है, कोई और ऐप बना दी जिसके जरिए से आप डायरेक्टली कस्टमर को शेयर्स बेच रहे हो, या फिर एडवर्टीजमेंट निकाली अखबार में, जिससे क्या होता था टाइम कंज्यूमिंग भी है और पैसा कंज्यूमिंग भी, तो दिक्कत होती थी। अब सेबी ने एक फ्रेमवर्क बना दिया है कि किस तरीके से ये सेल, मतलब जो ऑफर फॉर सेल है, ओएफएस जिसको कह रहे हैं, ये स्टॉक एक्सचेंज के माध्यम से, मतलब Bombay stock exchange, national stock exchange के माध्यम से ही डायरेक्ट एम्प्लॉयज को, डायरेक्ट कस्टमर्स को जो है शेयर्स जा सकते हैं। तो ये पूरी न्यूज थी जिसके बारे में मैंने आपको बताया है, ठीक है। ये जो है थर्टीएथ डे, मतलब कि 22 फरवरी 2024 से इफेक्ट में आ जाएगा, ठीक। ऑफर फॉर सेल क्या है वो मैंने आपको बताया, इसके पीछे रीजन क्या है। इससे क्या होता था, अभी तक जो ये काम होता था ऑफर फॉर सेल का, वो बहुत ही टाइम कंज्यूमिंग और एडिशनल कॉस्ट वाला होता था, मल्टीपल एक्टिविटीज इसमें करनी पड़ती थी। अब नहीं है। फीडबैक और डिस्कशन जब स्टेक होल्डर के साथ किया गया तो सभी ने इस चीज को एक अच्छा स्टेप बताया और ये काम कर दिया। इससे कॉस्ट रिड्यूस होगा, टाइम रिड्यूस होगा। इसके की पॉइंट की बात करें तो ऑफर फॉर सेल जो है टी प्लस वन डे, मतलब कि जो है टी प्लस वन डे का मतलब क्या है, जैसे किसी को शेयर दिए, शेयर दिए तो वो पैसा देगा, यानी 24 आवर्स के अंदर, 24 घंटे के अंदर अंदर पैसा कंपनी के पास और, और इन्वेस्टर के पास शेयर पहुंच जाना चाहिए। इसको कहते हैं टी प्लस वन डे। एक दिन के अंदर ट्रेडिंग की सेटलमेंट होना, टी प्लस वन डे। पहले T plus seventy two days, T plus twenty six days, T plus two days ये चलता था, लेकिन अब जो है टी प्लस वन कर दिया, क्योंकि जितना कम समय सेटलमेंट को मिलेगा उतना कम घोटाले का समय मिलेगा, तो इसलिए टी प्लस वन डे सिर्फ ट्वेंटी फोर आवर के अंदर ये सारा काम कर देना है, ठीक है। Bidding will be allowed during trading hours on T plus one day only, मतलब जो बिडिंग का समय दिया है वो 24 घंटे का ही दिया है। मैक्सिमम बिड आप 5 लाख की लगा सकते हो। Each employee is eligible for allotment of equity share, मतलब कि ईच एलिजिबल, हर व्यक्ति 2 लाख अप टू 2 लाख के लिए एलिजिबल है, ठीक है। मैक्सिमम 5 लाख पर बंदा लगा सकता है। If the employee option is under subscribe, the remaining portion may be allocated proportionally to employees with bid over 2 lakh. क्या कह रहा है? कह रहा है कि अगर अंडर सब्सक्राइब्ड रह गया, 2 लाख वाले जितने भी शेयर्स थे वो अंडर सब्सक्राइब्ड, मतलब शेयर ज्यादा है और मांगने वाले कम है, फिर 2 लाख प्लस वाले कैटेगरी के अंदर वो शेयर दे दिए जाएंगे, ठीक है। तो ये सारी चीजें जो है वो यहाँ पे बताई जा रही। अगली न्यूज क्या है? जनरल इंश्योरेंस काउंसिल ने Cashless Everywhere initiative लॉन्च किया है। Cashless Everywhere का मतलब क्या है? ये जनरल और हेल्थ इंश्योरेंस की कंपनी है, जो जनरल इंश्योरेंस कंपनी है, हेल्थ इंश्योरेंस की कंपनी है, ठीक है। फ्रिक्शनलेस प्रोसेस के लिए, जैसे आपको हॉस्पिटल में पेमेंट करना है कैशलेस करोगे, ठीक है, तो 48 घंटों के अंदर अंदर, एडमिशन के 48 घंटों के अंदर अंदर आपका इमरजेंसी ट्रीटमेंट जो है उसके पैसे आने शुरू हो जाएंगे। फिफ्टी प्लस, फिफ्टीन प्लस बेड्स जो है वो आप रजिस्टर कर सकते हो क्लिनिकल इस्टेब्लिशमेंट एक्ट 2010 के अनुसार। इससे क्या होगा, आपको पैसा कैरी नहीं करना, आपको कुछ नहीं करना, आपको कार्ड मिलेगा और वो पूरा कैशलेस होगा, ठीक है। अगली न्यूज क्या है, SBI Life has launched Saral Swadhan Supreme and Smart Swadhan, uh, Supreme. ये दो इनिशिएटिव चलाए हैं एसबीआई लाइफ इंश्योरेंस ने। नाम क्या है, SBI life Saral Swadhan Supreme और Smart Swadhan Supreme. ये जो प्रोडक्ट्स हैं इसमें इंडिविजुअल की इंश्योरेंस की नीड्स पे ज्यादा ध्यान दिया गया है। देखो इसमें प्रीमियम की फ्लेक्सिबिलिटी है, आप कितने दिन में या कितने सालों में प्रीमियम्स देना चाह रहे हो। 7 साल का ऑप्शन है, 10 साल का है, 15 साल का है, ठीक है। फ्लेक्सिबल पॉलिसी टर्म है, 10 से 30 साल तक की पॉलिसी आपको मिलेगी। मिनिमम पैसा आपको 25 लाख देना है दोनों के लिए और मैक्सिमम जो है वो आप कितना भी दे सकते हो। वैसे 50 लाख की कैप जो है वो यहाँ पे लगी हुई है। एज क्राइटेरिया क्या है, एसबीआई लाइफ सरल स्वाधन में person with minimum age of 18 years, कम से कम 18 साल की उम्र और ज्यादा से ज्यादा 50 साल वाला एनरोल कर सकता है, ठीक है। और मेच्योरिटी जब वो 65 साल का हो जाएगा मेच्योरिटी उसको माना जाएगा। स्मार्ट के अंदर क्या होगा, 18 साल कम से कम, ज्यादा से ज्यादा 75 और 70 ज्यादा से ज्यादा 60, 75 इयर्स का जब वो हो जाएगा तो उसको मेच्योरिटी पे बेनिफिट्स मिलने शुरू हो जाएंगे, ठीक है। इसके की पॉइंट्स की बात करें, जो पॉलिसी होल्डर है वो 100% टोटल प्रीमियम पेड का उसको वापस मिलेगा, ठीक है। 100% प्रीमियम आपने जितना दिया उसका तो 100% मिलेगा ही, कुछ एक्स्ट्रा भी मिलेगा, ठीक है। फ्लेक्सिबल है, आप अपने हिसाब से चूज कर सकते हो, टैक्स बेनिफिट्स भी आपको इसके अंदर मिलेंगे। SBI life insurance company limited की बात करें, एमडी सीईओ है अमित झिंगरान, झिंगरन और हेडक्वार्टर है मुंबई महाराष्ट्र में। 2000 में ये बना है, टैगलाइन है अपने लिए अपनों के लिए, ठीक है। अगली न्यूज क्या कहता है कि गवर्नमेंट ने फाइनेंशियल सर्विस जो है वो IFSC GIFT City के अंदर शुरू कर दी है। स्कोप जो है, अ, फाइनेंशियल सर्विसेज की वो शुरू कर दी है। 4 एडिशनल सर्विसेज जो है इसके अंदर आई है। कौन-कौन सी एडिशनल सर्विस आई है? एक तो फाइनेंशियल क्राइम कॉम्प्लायंस, अगर किसी के साथ फाइनेंशियल क्राइम हुआ है तो उसके कॉम्प्लायंसेज यहाँ है। टैक्सेशन का, अकाउंटिंग का और बुक कीपिंग का, ये 4 additional financial services GIFT City Gujarat के अंदर गवर्नमेंट ने एक्सपैंड कर दी है। ये 4 additional service GIFT City IFSC के अंदर आ गई है, international financial service centre authority के अंदर, ठीक है। These services can be rendered to non residents, जो नॉन रेजिडेंट्स हैं वो भी इसको रेंडर कर सकते हैं इन सर्विसेज को। Existing units within the IFSC at GIFT City can also avail these services. जितनी भी एग्जिस्टिंग यूनिट्स IFSC के अंदर हैं उन सबको ये 4 एक्स्ट्रा फैसिलिटीज मिल जाएंगी।
एडिशनल इंफॉर्मेशन की बात करें, फाइनेंशियल क्राइम कंप्लायंस सर्विसेज जो है इसके अंदर क्या होगा, एंटी मनी लॉन्ड्रिंग है, टेररिज्म है, फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स की रिकमेंडेशंस पे सारी एक्टिविटी परफॉर्म की जाएगी। ठीक है, गिफ्ट सिटी गुजरात के सीईओ हैं तपन रे, चेयरमैन है डॉक्टर हसमुख अधिया और हेडक्वार्टर है गांधीनगर गुजरात के अंदर। अगली न्यूज है, India became fourth largest stock market, overtakes Hong Kong. India जो है दुनिया का चौथे नंबर पे आ गया है लार्जेस्ट स्टॉक मार्केट में, हम चौथे नंबर पे सबसे बड़े हैं। ठीक है, पहले हांगकांग था फोर्थ पे, अब भारत है फोर्थ पे। ठीक है, अब भारत है फोर्थ पे। टॉप थ्री में कौन है? अमेरिका, चाइना, जापान और चौथे पे भारत, पांचवें पे हांगकांग चला गया है। तो इसको याद रखोगे, वेरी इंपॉर्टेंट। चलते हैं आगे। Yes Bank become first Indian bank to conduct export finance transaction on RXIL's ITFC platform. क्या है? येस बैंक जो है भारत का पहला बैंक बन गया है जो फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस को एक्सपोर्ट कर रहा है, यानी कि international trade financing service platform पे। ये प्लेटफॉर्म कैसा है जो इंटरनेशनली सर्विसेज को एक्सपोर्ट कर रहा है। ठीक है, तो जो येस बैंक है वो क्या कर रहा है, वो इसका पहला आ, मतलब पहला आप कह सकते हो रनर अप बन गया है, पहला एनरोल करने वाला बन गया है। ये कंडक्ट करेगा फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन, एक्सपोर्ट करेगा इंटरनेशनल लेवल पे। ठीक है, इससे क्या होगा, इंडिया और ग्लोबल एक्सपोर्टर, इंडिया और पूरी दुनिया के जितने भी एक्सपोर्टर और इंपोर्टर हैं उनका कोलैबोरेशन करने के लिए ये येस बैंक ने कदम उठाया है। आईटीएफएस प्लेटफॉर्म की अगर हम बात करें, इसका पूरा नाम है international trade financing service limited. ठीक है, ये एक फाइनेंशियल प्लेटफॉर्म है इंटरनेशनल फाइनेंशियल सर्विसेज के लिए जो रीजनल और ग्लोबल लेवल पे सर्विसेज देता है। The platform was set up in the International Financial Service Centre. Platform कहाँ पे एस्टैब्लिश किया है? गुजरात गिफ्ट सिटी के अंदर ये प्लेटफॉर्म है। ठीक, अगली न्यूज क्या है, येस बैंक ने ही एक और इनिशिएटिव लिया है, वी फिन के साथ मिलके स्मार्ट फाइनेंस एमएसएमई वालों के लिए लॉन्च किया कर दिया है। ठीक है, येस बैंक और वी फिन का एक कोलैबोरेशन है, स्मार्ट तरीके से फाइनेंस इनको प्रोवाइड कराना, ऑनलाइन तरीके से सारी चीजें प्रोवाइड कराना micro small and medium enterprises को। तो येस बैंक ने वी फिन के साथ कोलैबोरेशन किया है। येस बैंक के एमडी है प्रशांत कुमार, हेडक्वार्टर है मुंबई महाराष्ट्र में, 2004 में ये बना है और टैगलाइन है एक्सपीरियंस अवर एक्सपर्टीज। अगली न्यूज है, सेबी के चेयरपर्सन ने दो यूनिक मल्टीलिंगुअल इनिशिएटिव सीडीएसएल के लिए यानी सेंट्रल डिपॉजिटरी सर्विस लिमिटेड के लिए लॉन्च किया है। कौन कौन से ये दो इनिशिएटिव है? मल्टीलिंगुअल मल्टीलिंगुअल सीएएस, ठीक है, और दूसरा है सीडीएसएल बड़ी सहायता 24/7 चैटबॉट। ये 23 लैंग्वेज में आपसे बात करेंगे, तेईस, 23 लैंग्वेज में आपसे बात करेंगे। ठीक है, इसमें क्या होगा?
सीएएस का पूरा नाम है कंसोलिडेटेड अकाउंट स्टेटमेंट, ठीक है। इसमें क्या होगा, इन्वेस्टर अपनी कंसोलिडेटेड अकाउंट स्टेटमेंट को जनरेट कर सकेंगे 23 इंडियन लैंग्वेज में, 23 इंडियन लैंग्वेज के अंदर। इस इनिशिएटिव का नाम है आपका कंसोलिडेटेड अकाउंट स्टेटमेंट आपकी जुबानी, यानी आप जिस भाषा में चाहते हो आपकी स्टेटमेंट्स उस भाषा में मिल जाएगी। जो ये चैटबॉट है ये 24/7 काम करेगा। फिर नींव कैंपेन है, ट्वेंटी फिफ्थ एनिवर्सरी थी सीडीएसएल की, ठीक है। इसने नींव कैंपेन लॉन्च किया है जिसके अंदर फाइनेंशियल लिटरेसी को स्प्रेड किया जाएगा, लोगों को फाइनेंशियल अवेयरनेस से रूबरू कराया जाएगा, ठीक है। लीडरशिप रिपोर्ट की बात करते हैं, इसी के अंदर ही है reimagine digital trust in capital market. ये एक रिपोर्ट अनवील की है सीडीएसएल ने कि किस तरीके से मार्केट के अंदर ट्रस्ट को बूस्ट किया जा सकता है, ठीक है, इन्वेस्टर्स ताकि ज्यादा से ज्यादा पैसा लगाएं। सीडीएसएल की अगर हम बात करें, ये एशिया का पहला लिस्टेड डिपॉजिटरी है, इंडिया का ओनली लिस्टेड कंपनी है, ठीक है। एशिया का पहला लिस्टेड है और इंडिया का ओनली लिस्टेड डिपॉजिटरी है। एमडी है नेहल वोरा, हेडक्वार्टर है मुंबई महाराष्ट्र, 1999 में स्टैब्लिश हुआ। सीडीएसएल है क्या? ये डिपॉजिटरीज है जहां आपके सारे शेयर्स डिपॉजिट हैं और आपको ऑनलाइन माध्यम से दिख रहे हैं, ठीक है। अगली न्यूज है, एलआईसी ने नया एन्युटी प्लान लॉन्च किया है, जीवन धारा 2 प्लान 872, ठीक है। एलआईसी ने लॉन्च किया है 22 जनवरी 2024 से इसके प्लान सेल होने शुरू हो जाएंगे। देखो इसके अंदर क्या है, इसके अंदर 11 एन्युटी ऑप्शंस है पॉलिसी होल्डर के पास, ठीक है। दो ऑप्शंस है, regular premium and single premium. Eligibility कम से कम 20 साल और मैक्सिमम 80, 70, 65 इस तरीके से, ठीक है, इस तरीके से अलग-अलग मैक्सिमम एज के अलग-अलग ऑप्शंस हैं। एफर्ट पेमेंट क्या है, 1 साल से 15 साल सिंगल प्रीमियम के लिए, 5 साल से 15 साल जो है रेगुलर प्रीमियम वाले पॉलिसीज इसके अंदर चलेंगी। एन्युटी को इंक्रीज भी किया जा सकता है, एडिशनल प्रीमियम्स अगर आप पे करते हो तो आपका एन्युटी जो है वो इंक्रीज हो जाएगा। एलआईसी की बात करते हैं, इंटरिम चेयरमैन है इसके सिद्धार्थ मोहंती, हेडक्वार्टर है मुंबई महाराष्ट्र में, 1956 में ये स्टैब्लिश हुआ था। तो ये थी आज की न्यूज। आज का सवाल आप लोगों के लिए ये है, आपका सवाल ये है कि i-Select initiative किसने लॉन्च किया है? i-Select initiative किसने लॉन्च किया है? ठीक है, who launched i-Select initiative, ये क्वेश्चन आपको कमेंट सेक्शन में बताना है। उम्मीद करती हूँ आंसर बिल्कुल सही दोगे आप, ध्यान से अगर आपने सुना है तो। So thank you so much, take care, bye bye, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन।